साथियों नमस्कार, स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। rpsc first grade की तैयारी कर रहे हैं आप। PLANT PHYSIOLOGY यूनिट अपन ने शुरू कर दी है। PLANT PHYSIOLOGY में क्या-क्या पढ़ना है, एक वीडियो इसका अपलोड हो चुका है, उम्मीद है आपने देख लिया होगा। इस वीडियो के अगले वीडियो से विधिवत रूप से कोर्स स्टार्ट कर देंगे, पर पहला एक ओवरव्यू लेते हैं कि PLANT PHYSIOLOGY में किस प्रकार के प्रश्न आज तक first grade में आए हुए हैं rpsc में। मैं अदर first grade की बात नहीं कर रहा, केवीएस, एनवीएस, डीएसएसबी इनकी बात नहीं कर रहा हूँ, केवल rpsc first grade 2011, 13, 15, 18 और 20 में जो rpsc first grade exam हुई है 22 में, इन सब के अंदर किस प्रकार से क्वेश्चन आए हैं PLANT PHYSIOLOGY में, उन सभी क्वेश्चनों को देखते हैं। टोटल ये 34 क्वेश्चन हैं और आप इनको ठीक से एनालिसिस करोगे तो आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। उसके बाद अपन photosynthesis से यूनिट को शुरू करेंगे। देखो, द कॉजेज ऑफ क्लोरोसिस, ये सबसे पहले मैंने लिया है 2011 का पेपर, ये 2011 के पेपर हैं। पहला, इसमें टोटल 7 क्वेश्चन आए हुए हैं। देखो, पौधों में हरित रोग का कारण है, the causes of chlorosis is plant. क्या कारण हो सकता है पौधों में हरित रोग का कारण है? एमजी की अधिकता, एमएन की अधिकता, एमजी की कमी और एमएन की कमी। इस क्वेश्चन को rpsc ने डिलीट किया था क्योंकि इसमें एक से अधिक ऑप्शन सही हैं। कारण कई बार होता है, हरी मीनता के कई कारण होते हैं, क्लोरोसिस के कई कारण होते हैं, जो अपन पढ़ेंगे न्यूट्रिशन वाले चैप्टर में, तो वहाँ समझ में आएगा। यहाँ ही क्वेश्चन को डिलीट कर दिया था। अगला बहुत बेहतरीन प्रश्न है, चारों ऑप्शन से प्रश्न बनता है। The primary receptor of CO2 in C3 plant. C3 जो plant है उसमें जब कार्बन डाइऑक्साइड है उनको प्राथमिक रूप से सबसे पहले कौन ग्रहण करता है, ये आपको आंसर बताना है। तो c3 plant में CO2 को सबसे पहले ग्रहण करने वाला होता है RUBP, ribulose bisphosphate. तो इसका आंसर तो हो जाएगा एक, पर और भी कुछ जान लो। RUBP plus CO2 C3 plant में पहला स्थायी उत्पाद जो बनता है वो बनता है PGA। ये 3 कार्बन का होता है, इसीलिए इसको c3 plant बोलते हैं। तो ये PGA बनेगा पहला स्थायी उत्पाद, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। ठीक है, अब दूसरी बात जानो, c4 plant के अंदर, c4 plant के अंदर क्या होता है कि जो ये CO2 होता है उसका जो प्राथमिक ग्राही है वो कौन है, वो है आपके PEP, phosphoenol pyruvate.
और इन दोनों के कारण सी फोर plant में जो पहला स्थायी उत्पाद बनता है वो बनता है ऑक्जेलो एसिटिक एसिड, तो ये यहाँ पर आ जाएगा आंसर इसका चार। ठीक है, तो ये बात हो गई कि c3 plant में सी ओ टू का ग्राही कौन है, R U B P. C four plant में सी ओ टू का ग्राही कौन है, प्राथमिक ग्राही P E P. C three plant में प्रथम स्थायी उत्पाद बनता है P G A. C four plant में प्रथम स्थायी उत्पाद बनता है ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। ठीक है, क्यों ए दे रखा है, ऑक्जेलो एसिटिक एसिड याद रखना आप यार इसको। ठीक है, ये वाली बात हो गई। अगला प्रश्न देखो, the R Q of oxalic acid. जब रेस्पिरेशन वाली यूनिट पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि अपने को पढ़ना है एक रेस्पिरेशन, श्वसन गुणांक। श्वसन गुणांक का मतलब क्या होता है, आप ऐसा समझ लो कि जितनी सी ओ टू plant ने काम में ली और जितनी ऑक्सीजन निकाली उसका अनुपात कहलाता है आर क्यू। पहली परिभाषा तो ये याद रखनी है, सी ओ टू बटा ओ टू। अब ऑक्जेलो एसिटिक एसिड का होता है आपके तीन नंबर पे दे रखा है, चार होता है इसका, क्या ये अनुपात होता है चार ऑक्जेलो एसिटिक एसिड का। फिर दे रखा पॉइंट आठ किसका होता है, तो ये याद रखना प्रोटीन का होता है। अब प्रोटीन का देखो पॉइंट सात से पॉइंट नौ के बीच में होता है, तो इसलिए मिड में ये मान लिया जाता है पॉइंट आठ। एक किसका होता है आपको पता ही है, सदाबहार कार्बोहाइड्रेट का होता है। जीरो पॉइंट सात किसका होता है, वसा का होता है, फैट का होता है, लिपिड का होता है। मांसल जो plant है, मांसल पौधे हैं, उनका होता है शून्य। ठीक है, ये बातें आपको क्या रखनी है, याद रखनी है कि इतने सारे आपके रेस्पिरेशन गुणांक, श्वसन गुणांक है, उनके मान आपको साथ साथ में याद कर लेने। क्वेश्चन नंबर जो उनसठ है, क्वेश्चन नंबर उनसठ है, इसमें पूछा है हार्मोन का है question, A B A F C six अम्ल के लिए क्या सत्य कथन है। पांच प्रकार के हार्मोन अपन plant में पढ़ेंगे। तीन हार्मोन ऐसे होंगे जो plant की ग्रोथ को बढ़ाएंगे, दो हार्मोन ऐसे होंगे जो plant की ग्रोथ को रोकेंगे। हार्मोनों के नाम तो पहले ही याद कर लेना। एक क्या होगा, ऑक्सिन होगा आपका, एक होगा जिब्रेलिन होगा, एक होगा साइटोकाइनिन। ये तीनों हार्मोन हैं वो आपकी ग्रोथ को बढ़ाएंगे, plant की ग्रोथ को बढ़ाएंगे। और दो हार्मोन हैं कौन से, एब्सिसिक एसिड और आपके इथाइलिन। ये ग्रोथ इनहिबिटर हार्मोन है, ये ग्रोथ प्रमोटर हार्मोन है।
ठीक है, तो इसने इसके बारे में पूछा है। ये एक प्राकृतिक वृद्धि निरोधक हार्मोन है, वृद्धि को रोकने वाला हार्मोन है, ये मैंने बता दी बात सही है। ये गैसीय हार्मोन है, गैसीय हार्मोन नहीं है, गैसीय हार्मोन ये है इथाइलिन। इसलिए क्या आ जाएगा आंसर, केवल एक गुणसठ के अंदर आंसर हो जाएगा एक। अगला प्रश्न देखो 96, पौधों में रंध्रीय वाष्पोत्सर्जन का कितना प्रतिशत है? जब plant ट्रांस ट्रांसपिरेशन करते हैं, वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया करते हैं, तो कई प्रकार हैं वाष्पोत्सर्जन करने के। जैसे एक होता है स्टोमेटल ट्रांसपिरेशन, एक दे दिया। दूसरा होता है क्यूटिकुलर ट्रांसपिरेशन, तीसरा होता है लेंटिकुलर ट्रांसपिरेशन। तीन प्रकार हैं ट्रांसपिरेशन के। तो इसका जो मान होता है ना, ये वाला ये वाला मान होता है अस्सी से नब्बे प्रतिशत। क्यूटिकुलर का मान होता है तीन से दस प्रतिशत और लेंटिकुलर का मान होता है जीरो पॉइंट एक प्रतिशत लगभग। इस हिसाब से आप तीनों ऑप्शन में दे सकते हो। मतलब तीन से दस में ये बैठ रहा है, ये किसका दे रखा है इसने, क्यूटिकुलर का दे रखा है। शुद्ध जल के जल विभवता परासरण विभव होते हैं, तो याद रखना है शुद्ध जल का जल विभव, वाटर पोटेंशियल, शुद्ध जल का और परासरण विभव दोनों क्या हैं, इनका मान होता है शून्य जीरो। 98 नंबर क्वेश्चन सत्तानवे हो गया। 107 क्वेश्चन देखो, पौधों में बिंदु स्राव होता है, Guttation in plant occur through. अपन देखते हैं plant में सुबह सुबह छोटी छोटी बिंदु ऐसी पानी की नज़र आती हैं, वो क्या होता है वो बताना आपको। तो 107 है, उसमें देखो कुछ अपन डिलीट भी कर सकते हैं। तने की सतह से जलरंध्रों द्वारा नहीं हो सकता, तने की सतह का मतलब नहीं, अपन तो पत्तियों पे देखते हैं। ये अगर गलत हो गया इसका मतलब उपरोक्त सभी भी नहीं हो सकता। अगला है रंध्र जो पत्तियों पर पाए जाते हैं उससे तो वाष्पोत्सर्जन होता है, तो ये भी नहीं होता। तो आंसर निकल के आ जाए पत्तियों के जलरंध्रों द्वारा। हाइडेथोड्स फाउंड ऑन लीव्स, उनके द्वारा क्या होता है, आपके ग्यूटेशन की प्रक्रिया होती है, बिंदु स्राव की प्रक्रिया होती है। ये सात प्रश्न आए हुए हैं 2011 की भर्ती में। ठीक है, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट, ये शुरू होते हैं यहां से 2013 के। पहला प्रश्न दे रखा है, निम्नांकित किन दशाओं में प्रकाश श्वसन उद्दीप्त होता है? देखो आठ नौ पर आठ नौ टॉपिक अपने सिलेबस में है, मैंने पहले वीडियो में बताया था, और लगभग लगभग मान के चलेगी एक टॉपिक से अगला एक प्रश्न उठा लेता है। निम्नांकित किन दशाओं में प्रकाश श्वसन फोटो रेस्पिरेशन किस कंडीशन में होता है? देखिए c3 plant में होगा, पहली बात तो ये।
ठीक है। और plant को आपके प्रकाश शोषण करने के लिए, प्रकाश संश्लेषण करने के लिए किसकी आवश्यकता पड़ती है? कार्बन डाइऑक्साइड की है। अगर किसी समय वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कम है तो क्या होगा? फोटो रेस्पिरेशन होगा c3 plant में। तो प्रकाश CO2 की मात्रा कम है, अब देखो CO2 की मात्रा ज़्यादा ये तो हो ही नहीं सकता ऑप्शन, ये भी नहीं हो सकता। तो ये हो सकता है कि CO2 की मात्रा कम हो गई और O2 की मात्रा बढ़ गई, उस परिस्थिति में क्या होगा? c3 plant क्या करेंगे? फोटो रेस्पिरेशन का प्रोसेस अपनाएंगे। तो 98 के अंदर आंसर आ जाएगा 4 नंबर। रंध्रों का खुलना व बंद होना नियंत्रित होता है, ये अपन पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, अभी इसको याद रखो। पोटेशियम आयन के द्वारा, पोटेशियम आयन के द्वारा स्टोमेटा ओपन कंट्रोल्ड होते हैं। Photosynthesis the first stable product of Calvin cycle. अब देखो आपने अगर 2011 वाला पेपर का पहले दूसरा प्रश्न ढंग से पढ़ा होगा, अभी बताया था मैंने, तो आपके पास इसका आंसर आ जाएगा। photosynthesis प्रक्रिया में पहला स्थायी उत्पाद किसमें? कैल्विन। कैल्विन का मतलब सी थ्री चक्कर, हैच एंड स्केल का मतलब सी फोर चक्कर, ये भी नाम याद रखना। तो ये तो ऑक्जेलो एसिटिक एसिड तो किसमें था? सी फोर में था। ये अपन किसमें पढ़ेंगे? जब अपन आपके ग्लाइकोलाइसिस वाली प्रोसेस पढ़ेंगे तब। ये क्या था? राइबोजोज वन फाइव बीस फॉस्फेट, ये क्या था? ये था आपके c3 plant में प्रथम सी ओ टू ग्राही। तो क्या बच गया फिर? 100 के अंदर आंसर आ गया 3। अभी बताया था आपको फॉस्फोग्लिसरिक एसिड पी जी ए, ये क्या है? कैल्विन चक्कर का प्रथम स्थायी उत्पाद है। निम्नांकित में से कौन सा अणु ग्लाइकोलाइसिस व क्रेब्स चक्कर को जोड़ता है? ग्लाइकोलाइसिस आपने ऐसा सुना होगा कि एक ग्लूकोज से दो पाइरुवेट अम्ल का निर्माण होना, दो पाइरुविक एसिड का निर्माण होना। तो पाइरुविक एसिड तो ग्लाइकोलाइसिस का अंतिम उत्पाद है, तो ये तो जोड़ने का मतलब ही नहीं, ग्लाइकोलाइसिस का लास्ट है। फिर जब आपके क्रेब्स चक्कर चालू होता है तो कहां से होता है? 4 कार्बन वाला ऑक्जेलो एसिटिक एसिड जब एसिटाइल कोएंजाइम के 2 कार्बन वाले के साथ जुड़ता है तो पहला बनाता है प्रोडक्ट सिट्रिक एसिड। तो सिट्रिक एसिड में ये क्या हो गया? एक तरीके से क्रेब्स चक्कर का पहला पद और ये क्रेब्स चक्कर का लास्ट पद, इसका मतलब क्या बच गया? Acetyl coenzyme A. जब ग्लाइकोलाइसिस का एंड प्रोडक्ट पायरुविक एसिड बनता है, इसमें 3 कार्बन होते हैं, यहाँ से एक कार्बन निकल जाता है तो 2 कार्बन वाला क्या बचता है? एसिटाइल कोएंजाइम ए। ये acetyl coenzyme A oxalo acid के साथ मिलकर पहला बनाता है क्रेब्स साइकिल का उत्पाद, जिसका नाम होता है सिट्रिक एसिड। इसके कारण से इसको सी थ्री चक्कर भी बोलते हैं।
कुछ साइंटिस्टों के नाम दे रखे हैं, अब यहाँ पर मिलाने वाले प्रश्न है तो अलग अलग से भी पूछा जा सकता है आपको, तो इनको आपको क्या करना है, सीधा सीधा याद रख लेना है। देखो ऑक्सीन है उसके संदर्भ में वेंट आता है, पढ़ाऊंगा तब आपको ट्रिक बताऊंगा, यानी कि जितने भी साइंटिस्ट हैं यहाँ पे उनको सबको ट्रिक से आप याद कर लोगे आराम से, इजीली हमेशा के लिए याद हो जाएंगे। जिब्रेलिन का है T Yabuta, T Hayashi, gibberellin. Abscisic acid की खोजकर्ता के संदर्भ में आता है नाम V C Liu and H R Kranz, और जियाटिन के संदर्भ में आता है लिथम एंड एसोसिएट्स। तो ऐसे करके आपका आंसर हो जाएगा दो नंबर। कौन सा प्रश्न? एक सौ दो के अंदर। एक सौ तीन नंबर प्रश्न देखो, एक पुष्प कलिका का खिलना किसका उदाहरण है? एक फूल खिलता है वो किसका उदाहरण है? तो पुष्प के खिलने से क्या प्रोसेस होती है उसके उदाहरण से जो उदाहरण आ गया वो आ गया आपके एपिनेस्टी का। एपिनेस्टी, हाइपोनेस्टी, ये थर्मोनेस्टी और थिग्मोनेस्टी, ये पढ़ेंगे अपन प्लांट मूवमेंट वाले चैप्टर में, यूजी लेवल का है ये पाठ, वहां पर अपन इनको डिटेल में पढ़ेंगे चारों को। Which of the following element in macronutrient for plant, plant के लिए माइक्रो सॉरी माइक्रोन्यूट्रिएंट, न्यूट्रिशन वाले चैप्टर में आपको ये पढ़ाया जाएगा कि न्यूट्रिएंट कितने प्रकार के होते हैं plant के लिए, खनिज पोषक तत्व कितने प्रकार के होते हैं। तो ये आप जानोगे कि खनिज पोषक तत्व दो प्रकार के होते हैं, एक को बोलते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट और एक को बोलते हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट। मैक्रो न्यूट्रिएंट की एक ट्रिक याद कर लो, क्या याद कर लो? न्यू सिटी की सोप दुकान है कोई का मजा, कोई नया शहर है उसमें कोई दुकान खुली है उसका मज़ा ही अलग है, बड़ा सा मॉल खुला है। तो न्यू सिटी की सोप का मज़ा, ठीक है। नाइट्रोजन है, कार्बन है, पोटेशियम है, सल्फर है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, फास्फोरस है, कैल्शियम है और मैग्नीशियम है। मैग्नीशियम आ रहा है यहाँ पे, पोटेशियम आ रहा है यहाँ पे, सल्फर आ रहा है यहाँ पे, बच गया क्या? मैग्नीज माइक्रोन्यूट्रिएंट है। और ये जो मैंने बताया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ क्या है ये? ये आपके हैं माइक मैक्रोन्यूट्रिएंट, वृहद पोषक तत्व है इंग्लिश में बोले तो। यहाँ पर पूछा है सूक्ष्म पोषक तत्व को, सारा ट्रिक से पढ़ेंगे अपन। ये सारे थे आपके दो हज़ार तेरह के प्रश्न। अब आते हैं दो हज़ार पंद्रह में जो आए हुए हैं PLANT PHYSIOLOGY में से प्रश्न। देखो, लकड़ी के टुकड़े को जल में रखने पर यह फूल जाता है, ये किसका कारण है?
A piece of wood swell when it placed in water, जल में रखने पर कोई लकड़ी का टुकड़ा फूल जाता है। या आप देखते हो बरसात के दिनों में जो, जो खिड़कियां हैं और जो गेट हैं लकड़ी वाले, वो थोड़े से मुश्किल से बंद होते हैं, मुश्किल से खुलने लगते हैं, क्योंकि उनमें लकड़ी थोड़ी सी फूल जाती है। ये आपको पता है किसका उदाहरण है, इम्बाइबेशन का, अंतःशोषण का। बिंदु स्राव अभी प्रक्रिया आई थी, बताया था आपको। परासरण का मतलब ऐसा मान लो, मान लो कि जो आपके, अ, आयंस हैं, या ऐसा मान लो कि आपके लवण है, या ऐसा मान लो कि विलेय है, विलेय पदार्थों का, विलेय पदार्थों का कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की तरफ गमन है, वो परासरण कहलाता है। और विसरण का मतलब होता है कि कणों का अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की तरफ गमन। अगरबत्ती आप जलाते हैं और थोड़ी देर में पूरे कमरे में स्मेल हो जाती है। आप बस में बैठे हैं, अचानक से कोई ऐसा व्यक्ति चढ़ा जिसने परफ्यूम लगा रखा है, तो पूरी बस में एक दो मिनट में ही फैल जाएगा वो, उसको बोलते हैं डिफ्यूजन। इनको एक एक को अपन बिल्कुल उदाहरण सहित पढ़ेंगे, ट्रिक सहित पढ़ेंगे। तो 105 का नंबर है, उसका आंसर आ जाएगा 3 अंतःशोषण। 106 नंबर देखो, ऐसे रंध्र जो पत्ती की केवल निचली सतह पर ही सीमित रहते हैं। ये सारे के सारे रंध्रों के प्रकार है और इनको बहुत अच्छी तरह से अपन ट्रिक से पढ़ेंगे, बहुत अच्छी तरह से अपन इनको ट्रिक से पढ़ेंगे। अभी आप याद रखो कि मलबेरी टाइप के जो हैं वो केवल निचली सतह पर ही पाए जाते हैं। कोशिका में क्रेब चक्र कहाँ होता है? क्रेब चक्र का जो स्थान है वो है आपके माइटोकॉन्ड्रिया। साइटोप्लाज्म ये क्या है? ग्लाइकोलाइसिस का स्थान। क्लोरोप्लास्ट पता है आपको, जहां पर आपके प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है, तो प्रकाश संश्लेषण से संबंधित ये हो गया। इसमें आपके ग्लाइकोलाइसिस, ये आपके क्या क्रेब चक्कर वाला भाग। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अंतःप्रद्रव्यी जालिका है, इसके ऊपर राइबोसोम के कण पाए जाते हैं कहीं कहीं पर, तो वो प्रोटीन संबंधित, प्रोटीन संश्लेषण से संबंधित है। और जिस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर स्मूथ नेचर होती है उस पर राइबोसोम के कण नहीं होते, वो वसा के संश्लेषण के लिए जरूरी है। प्रकाश संश्लेषण की अप्रकाशिक अभिक्रिया का स्थल है। प्रकाश संश्लेषण की घटना, घटना होती है तो दो प्रकार की क्रियाएं होती हैं, अप्रकाशिक और प्रकाशिक, लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन। यहाँ पर पूछ रहा है अप्रकाशिक मतलब डार्क रिएक्शन। तो देखो क्लोरोप्लास्ट के अंदर दो स्थान होते हैं, एक का नाम होता है ग्रेना, एक का नाम होता है स्ट्रोमा। ठीक है। <coughs> तो जो प्रकाशिक अभिक्रिया है, लाइट रिएक्शन है, वो कहाँ होती है? ग्रेना में होती है। पूछा क्या है यहाँ पर? अप्रकाशिक अभिक्रिया। तो अप्रकाशिक अभिक्रिया कहाँ होगी? स्ट्रोमा में होगी। पहली बात देखो माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं हो सकती, प्रकाश संश्लेषण का संबंध नहीं है माइटोकॉन्ड्रिया से। और एफ वन का कण भी इसमें माइटोकॉन्ड्रिया से संबंधित है, तो ये तो दो नहीं होंगे, ये दो। अब इसको याद कैसे करोगे? अपन ट्रिक से बात करेंगे।
एक एलजी का फ्रिज आता है या एलजी कंपनी के कई इलेक्ट्रॉनिक आइटम आते हैं, एलजी लिखो आप। एलजी का मतलब जो ये इलेक्ट्रॉनिक आइटम है ना लाइट से चलते हैं, तो एलजी ट्रिक याद रखो, तो लाइट का जहाँ वर्ड आया ना वहाँ याद रख लेना ग्रेना। तो बच गया क्या? स्ट्रोमा। स्ट्रोमा में क्या है? डार्क रिएक्शन है। निम्नलिखित में से किसे पादप कार्यिकी का जनक कहा जाता है? सीधा सीधा प्रश्न है, तो याद ही रखने वाली बात है। स्टीफन हेल्स। जोसेफ प्रिस्टले ने ऑक्सीजन की डिस्कवरी करी थी, ऑक्सीजन के बारे में बताया था। रॉबर्ट हिल, हिल ने क्या किया कि एक तरीके से biochemical study of photosynthesis, photosynthesis की बायोकेमिकल स्टडी के बारे में बताया था। और ब्लैकमैन ने क्या बताया? लिमिटिंग फैक्टर के बारे में बताया था कि कोई कितना ही बढ़िया फैक्टर हो, जैसे मान लो कि सी ओ टू की मात्रा या प्रकाश की मात्रा, मान लो कि प्रकाश है, प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है, लेकिन एक लिमिट तक ही। प्रकाश की मात्रा बहुत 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 ज़्यादा बढ़ती है तो फिर प्रकाश संश्लेषण उसको मतलब कवर नहीं कर पाएगा और नहीं होगा उस पर। तो हर चीज़ की एक लिमिट होती है, तभी वो चीज़ बढ़ती जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रेरित अनुकुंचन गति का उदाहरण नहीं है? नहीं है पूछा है। ऐसे प्रश्न बहुत कंफ्यूज करते हैं, तो परीक्षा में इनको क्या कर लेना, सीधा सीधा ऐसे अंडरलाइन कर लेना, भाई नोट है पूछा है। प्रेरित करने वाली गति का उदाहरण कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। तो देखो फोटोनेस्टी भी प्रेरित वाली है, थर्मोनेस्टी भी प्रेरित है, सिस्मोनेस्टी भी प्रेरित है। प्रेरित किससे किया इसने? आपने लाइट से प्रेरित किया, थर्मोनेस्टी आपने टेम्परेचर दे के प्रेरित किया, सिस्मो आपने टच करके, टच से प्रेरित किया। लेकिन एपिनेस्टी का मतलब अधोकुंचन, जैसे अभी आया था ना पुष्प का खुल खिलना, तो ये किसी टच की आवश्यकता नहीं है, ये पुष्प का खुलना है वो एक तरीके से प्रेरित नहीं है, इंड्यूस्ड नहीं है, है ना, नेचुरल प्रोसेस है ये। तो यहाँ पर 110 है, उसका आंसर आ जाएगा एक। ये सारे प्रश्न थे 2015 के। 2018 की भर्ती के प्रश्न देखो, ये वो एग्जाम है जिसको हम कभी नहीं भूल सकते, इसी से हमारा सिलेक्शन हुआ है 2018 वाली से ही। देखो, पौधे के एक भाग का ऊपरी सतह पर अधिक वृद्धि के कारण मुड़ना, पौधे के किसी एक भाग का अधिक के कारण मुड़ना कहलाता है वही एपिनेस्टी। देखो कितने प्रश्न रिपीट हो रहे हैं। अधिक वृद्धि के कारण मुड़ना, ऊपरी सतह पर अधिक वृद्धि के कारण से मुड़ जाना कहलाता है अधोकुंचन एपिनेस्टी। सत्रहवां प्रश्न है, उसके अंदर आंसर आ जाएगा तीन नंबर। निम्नलिखित में से कौन सा पादपों में ऑक्सीजन का प्रभाव नहीं है? आपको बताया था कि ऑक्सीजन है क्या है, एक तरीके से पादप की वृद्धि के लिए आवश्यक हार्मोन है, पादप ग्रोथ रेगुलेटर हार्मोन है, ग्रोथ को बढ़ाने वाला हार्मोन है। तो आपको कोई भी बात याद नहीं आ रही ना, तो भी आप देखो यहाँ पर एक शब्द आ रहा है अवरोध, तो कैम्बियम वृद्धि का अवरोध करना इसका काम नहीं है, तो ये आंसर आ जाएगा इकहत्तर का चार।
एक पादप में जल के ऊपर चढ़ने के लिए सही शब्द है। plant में जो जल है वो ऊपर चढ़ रहा है, उसके लिए एकदम सही शब्द है। अब देखो अपन एनसीईआरटी एनसीईआरटी पढ़ते हैं, सब कहते हैं एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन पढ़ो। मैं कहता हूँ एनसीईआरटी और rpsc दोनों किताबों में पढ़ना है, कई सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे और दोनों ऑथेंटिक किताब हैं और आपकी कई सारी चीज़ें जो यूजी लेवल की है ना वो भी तैयार हो जाती है उनसे। अब ये जो प्रश्न है ना, अगर आपने rpsc पढ़ के गए थे तो ये प्रश्न आप आराम से इजीली कर लेते, क्योंकि लाइन की लाइन पढ़ी है ऐसी की ऐसी लिखी हुई है उसमें। ट्रांसपीरेशन तो नहीं बोल सकते इसको, जल के ऊपर चढ़ना, ये तो वाष्पोत्सर्जन तो पानी का निकलना है। जल का अवशोषण भी नहीं बोल सकते, तो जड़ें अवशोषित कर लेती हैं, ऊपर चढ़ना। अब सीधा सीधा आंसर लोगों ने क्या किया था, जल का आरोहण कर दिया था सीधा सीधा, वाटर का ऊपर चढ़ना, जबकि ये क्या है, रस का आरोहण। जल अपने आप में नहीं चढ़ता है, उसके साथ में बहुत सारे खनिज तत्व और सब चीज़ें मिली होती हैं और उसको मिलाकर क्या बोलते हैं, रस बोलते हैं। उसके लिए बोलेंगे एसेंट ऑफ सेप, रस का आरोहण। तो बेहतर नंबर आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा चार नंबर। विलयन का परासरणी विभव सदा होता है। अब देखो ये क्वेश्चन आपके पुराने क्वेश्चनों से रिपीट है। एक आया था अभी प्रश्न कि जल का परासरणी दाब कितना होता है और आपने सभी ने उसका आंसर बताया था जीरो। अभी आया था कि जल का परासरणी जो विभव है वो क्या है, ऑस्मोटिक पोटेंशियल का मान जीरो है और ये अधिकतम होता है। ये अगर जल है, ये जल है और इसमें केवल जल है और इसका परासरणी विभव जीरो है, तो अगर इसमें कुछ मिला दिया जाए तभी तो विलयन बनेगा ये। तो विलयन बढ़ने पर अधिकतम तो ये है। अब तो अब परासरण विभव क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। कम हो जाएगा तो जीरो से कम कोई चीज़ क्या होगी, नेगेटिव होगी ना, ऋणात्मक ही आएगी ना। तो तिहत्तर का आंसर आ जाएगा दो नंबर ऋणात्मक। तो विलयन का परासरणी विभव हमेशा होता है ऋणात्मक, जल का परासरणी विभव होता है जीरो और हमेशा जीरो होता है और अधिकतम होता है वो। मरुद्भिद गुद्देदार पादप जिनमें सी ओ टू रात्रि के समय ग्रहण की जाती है, जीरोफाइटिक plant हैं जो रात्रि के समय सी ओ टू लेते हैं और दिन के समय इसका उपयोग मेलिक रूप में करते हैं, ऐसे plant को बोलते हैं कैम plant. अपन पढ़ेंगे plant photosynthesis के अंदर c3 plant है, c4 plant है, लास्ट में है मांसोलभिद plant या मरुद गुद्देदार plant c4 plant. तो आंसर आ जाएगा इसमें दो। अगला क्वेश्चन देखो चित्र नंबर सी थ्री व c4 plant में प्रमुख कार्बोक्सिलेज एंजाइम कौन सा होता है? पिचहत्तर एंजाइम है, प्रश्न है, उसको rpsc ने डिलीट कर दिया था क्योंकि आंसर एकदम से क्लियर नहीं बता पा रहा। पादपों में ग्लाइऑक्सिलेट चक्र किसका रूपांतरण है? ग्लाइऑक्सिलेट चक्र पढ़ेंगे अपन जब पढ़ेंगे फैट का ऑक्सीडेशन, लिपिड मेटाबॉलिज्म पढ़ेंगे, बीटा ऑक्सीडेशन, उस समय आएगा। तो ग्लाइऑक्सिलेट चक्र वो चक्कर है जब plant के अंदर वसा इकट्ठी होती जाती है बहुत सारी और उनको एनर्जी की जरूरत पड़ती है, तो वसा समय के साथ में कार्बोहाइड्रेट में रूपांतरित हो जाती है। तो वसा का कार्बोहाइड्रेट में रूपांतरण होना कहलाता है ग्लाइकोऑक्सिलेट।
ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल। ठीक है, जिब्रेलिन का नाम इसके नाम पर रखा गया। जिब्रेलिन जो हार्मोन है उसका नाम किसके आधार पर रखा गया? एक कवक के आधार पर, तो एक फंजाई है उसके बेसिस पे इसका नाम रखा गया। सतंत्रवां प्रश्न है। नेक्स्ट आपका इस बार वाला पेपर 2022 का पेपर। दो पास पास स्थित कोशिकाएं ए व बी में, कोशिका ए में परासरण विभव माइनस बीस बार है, दाब विभव दस बार है, जबकि कोशिका बी में परासरण विभव माइनस सोलह बार है और दाब विभव चार बार है। पानी के प्रवाह की दिशा क्या होगी? पानी के प्रवाह की दिशा होगी कोशिका ए से लेकर कोशिका बी की तरफ। ये अपन जब अपन पढ़ेंगे ऑस्मोटिक प्रेशर, वहां पर इसको कैलकुलेशन करेंगे और, और भी पांच सात सवाल इस तरह के कैलकुलेट करेंगे जिससे आगे भी आ जाए तो सही रहे। निम्न में से कौन सा खरपतवार नाशी के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? वीड्स को कंट्रोल करने के लिए वीड्स किलर के रूप में किसका उपयोग करते हैं? आंसर आ जाएगा इसका टू फोर डी का उपयोग किया जाता है वीड्स कंट्रोल के अंदर। इन सारों का संबंध है आपके ऑक्सीजन से। प्रकाश संश्लेषण की दर कब होती है सबसे ज़्यादा? आपने पढ़ा ही होगा विबग्योर, है ना, बेनी आह पिनाला, बेनी आ है पी नाला। तो यहाँ पर जो लाल प्रकाश है उसके अंदर प्रकाश संश्लेषण की दर सबसे ज़्यादा होती है। 89 का आंसर आ जाएगा दो नंबर। निम्नलिखित में से कौन सा संश्लेषित ऑक्सीजन है? सिंथेटिक ऑक्सीजन कौन सा है? तो 90 परसेंट है, उसका आंसर है एक, N A A, naphthalene acetic acid है, वो आपके क्या है, संश्लेषित है। यहाँ भी ये देखो इसमें ऑप्शन में दे रखा है ये वाला दो परसेंट आ गए इसके, ये वाला एन ए ए है जो संश्लेषित है, प्राकृतिक रूप से तो मिलता नहीं है। कैल्विन चक्र के कौन से चरण में एटीपी का उपयोग होता है? जब अपन सी थ्री चक्कर पढ़ेंगे तो सी थ्री चक्कर के तीन भाग होंगे, सी थ्री चक्कर के तीन भाग होंगे, कार्बोक्सिलेशन है, रिडक्शन है और पुनर्जनन है। इसने इसको थोड़ा सा प्रश्न को घुमाने के हिसाब से थोड़ा बहुत उल्टा पुल्टा कर दिया। तो इस प्रकार की प्रोसेस के अंदर एक और तीन जो रीजनरेशन की प्रोसेस होता है वहां पर एटीपी का उपयोग होता है और रिडक्शन के अंदर एटीपी का उपयोग होता है। तो एक सौ चालीसवां जो प्रश्न है उसके अंदर दो चीजें आ जाएंगी, क्या, एक और तीन। अगला प्रश्न है एक सौ नौ, निम्न में से कौन सा कोशिकांग प्रकाश श्वसन के लिए आवश्यक है? अभी प्रकाश श्वसन वाली प्रक्रिया पड़ी थी कि सी थ्री plant में जब हाई ओ टू हो जाती है और लो सी ओ टू हो जाती है तो जो plant है वो प्रकाश संश्लेषण की बजाय प्रकाश श्वसन करते हैं ये।
ऐसी परिस्थिति में जो है कहाँ ये होता है काम, तो 109 है उसका आंसर आ जाएगा परोक्सीसोम नामक कोशिका के अंदर ये प्रक्रिया होती है। इस तरह से ये टोटल कितने हैं आपके 34 क्वेश्चन है, जो अपन करीबन करीबन ऐसा मान लो कि आपके 60-70 क्वेश्चन इससे तैयार हो गए होंगे। अगला जो तीसरा वीडियो होगा अपना प्रकाश संश्लेषण पहले टॉपिक के साथ में होगा, और अपन एक दो वीडियो यहाँ पर डाल रहे हैं यूट्यूब के ऊपर, उसके बाद में ये सारे के सारे ऐप के ऊपर चले जाएंगे। आप रेगुलर तैयारी करें। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। धन्यवाद।